एक्टर Anirudh Dave जो ICU में भर्ती थे, जिनके लिए सभी लोग दुआएँ मांग रहे थे, वो ICU से बाहर आए हैं। उन्होंने संदेश दिया है पहली बार ICU से निकलने के बाद या कोविड, अ, में तकलीफ़ ज़्यादा बढ़ने के बाद पहली बात उन्होंने कुछ कही है जो मैं आप तक लेकर आई हूँ। हम सभी जानते हैं Anirudh Dave ICU में थे, उनकी हालत बहुत ख़राब थी और एक वक्त ऐसा आया था जब सबको लगा कि अरे बहुत सीरियस हो रहा है मामला। उनकी पत्नी शुभी जो हैं उन्होंने वो इमोशनल हो गई, उनको अपने दो महीने के दुधमुहे बच्चे को छोड़ करके अ, जाना पड़ा अस्पताल में क्योंकि अनिरुद्ध को उनकी ज़रूरत थी। और वो एक ऐसा दौर था, एक ऐसा मोमेंट था जहाँ सबकी आँखें नम हो गई कि एक छोटा दो महीने का बच्चा है घर पर अकेला और उसकी माँ अपने पति को कोविड की जंग में साथ देने जा रही है, तो कहीं ना कहीं उनके साथ देखने, उनकी दवाई वगैरह की तीमारदारी करने, अगर ICU में कोई मरीज़ हो तो बाहर आपको आके पूछताछ करनी पड़ती है, ट्रीटमेंट क्या है, लाइन क्या है, देखनी पड़ देखना पड़ता है। तो आज अनिरुद्ध ने अभी अभी कुछ देर पहले आ, कुछ कहा है। उन्होंने अपनी एक तस्वीर शेयर की है अपने बेटे अनिश के साथ। आ, बहुत देर तक मैंने इस तस्वीर को देखा, बड़ी बड़ी ही प्यारी तस्वीर है, बहुत प्यारी तस्वीर है। और वो कहते हैं, हाथ जोड़कर शुक्रिया, सिर्फ छोटा सा शब्द लग रहा है, मैं पिछले 22 दिन तक अस्पताल के बिस्तर पर आप सबका प्यार, दुलार, अरदास, आशीर्वाद, प्रेयर्स, प्रार्थना को महसूस कर पा रहा हूँ। लगातार ऑक्सीजन सपोर्ट पर हूँ, लेकिन जो हिम्मत मिली है मुझे आप सबसे, अरे बड़े बड़ी उधारी कर दी यार, यानी आप लोगों ने बहुत एहसान किया है। चौदह दिनों बाद अगर ICU के बाहर अभी थोड़ा बेहतर हूँ, 85 percent lung infection हुआ है, वक्त लगेगा, कोई जल्दी नहीं है, अब खुद की सांस लेनी है मुझे, जल्दी मुलाकात होगी। इमोशनल होने वाले होने से मेरा सैचुरेशन डाउन हो जाता है, देखा मॉनिटर में, और उन्होंने कहा कि अब थोड़ा सैचुरेशन पॉइंट थोड़ा नीचे हो गया। I know जल्दी सब ठीक होगा, this too shall pass, day twenty two, keep praying for the universe, जय परम शक्ति, बहुत प्यार। तो यानी वो ये कह रहे हैं कि अगर थोड़े इमोशनल होते हैं तो उनका सैचुरेशन पॉइंट थोड़ा और कम हो जाता है, लेकिन बहुत एहसानमंद हैं आप लोगों के जिन्होंने इतना हौसला, इतना प्यार, इतनी प्रार्थनाएं उन तक दी हैं। और ये कह रहे हैं कि मैं बेहतर हूँ, अब मुझे खुद सांस लेनी है, नहीं ICU से बाहर हैं, जो सपोर्ट सिस्टम लगा था वो नहीं है, अब अपने आप सर्वाइव करना है। 85 percent lungs जो हैं वो इन्फेक्टेड हैं, मगर रिकवर कर रहे हैं। और हम सबका प्यार, दुलार, दुआएं, अनिश का प्यार, उसके किस्मत, शुभी का सपोर्ट और तमाम उनके परिवार का, फेलो आर्टिस्ट का, तमाम लोगों का, उनके इस पोस्ट पर बहुत सारे ब्लू टिक वाले एक्टर्स ने भी कमेंट किया है। तो अनिरुद्ध, हमारी दुआएं हैं, आ, हमारे गुड विशेस हैं कि जल्द से जल्द आपके पूरे इन्फेक्शन आपका ठीक हो जाए, आपका लंग बिल्कुल स्ट्रांग हो जाए, आप दौड़ें और अनिश के साथ बहुत अच्छा वक्त बिताएं और बहुत अच्छा अच्छा काम करें। बहुत सारी शुभकामनाएं। आप सभी की ओर से मैं गुड विशेस भेज रही हूँ अनिरुद्ध के पास।